हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Devist और आज मैं सुनाने जा रहा हूं his Sweet Wify का 42 टू 43 अध्याय। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं, लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और भाई बहन और आस पड़ोस में इसे शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पर छुप जाता है वहीं वर्चस्व वो निशी की कमर के इर्द गिर्द अपने हाथों को कस देता है। निशी समझ चुकी थी वो वर्चस्व की जाल में फंस चुकी है, फिर भी उसने वर्चस्व से छूटने की कोशिश करते हुए कहा, वर्चस्व छोड़ो मुझे, तुम मुझसे दूर रहो। वर्चस्व और कसकर निशी को जकड़ लेता है, साथ ही बोला, नहीं रह सकता तुमसे दूर और इस टाइम तो बिल्कुल भी नहीं। वर्चस्व ने ये बात कही, अचानक वो निशी को लेकर पलट गया। अब निशी बेड पर थी और वर्चस्व उसके ऊपर आगे। वर्चस्व निशी की आंखों में देखते हुए बोला, तुम्हें पता है तुम इस वक्त कितनी हॉटी लग रही हो, तुमने मेरे सोए हुए हार्मोन्स जगा दिए हैं, तो अब तुम्हें ही सब फिक्स करना होगा। वर्चस्व की इन बातों को सुन निशी के चेहरे के भाव अजीब तरह के हो जाते हैं और वो बोली, तुम बेशर्म आदमी, बंद करो अपनी ये बकवास बात और छोड़ो मुझे। निशी वर्चस्व पर चिल्लाती है, वहीं वर्चस्व वो तो लगता है बोलता बाद में है, काम पहले शुरू कर देता है। उसने निशी के किसी रिस्पांस का वेट ही नहीं किया और अपने होंठ निशी के नेक पर रख दिए। वो उसे वहां किसस देने लगा। वर्चस्व की स्पीड काफी तेज थी, सच में वो अपना कंट्रोल खो चुका था। वो निशी के नेक पर किस करते हुए ही अपना एक हाथ निशी के शर्ट के अंदर डाल देता है, उसके ब्रेस्ट और टमी पर सहलाने लगता है। यहाँ वर्चस्व कंट्रोल से बाहर जा चुका था, वहीं निशी उसके चेहरे पर गुस्से भरे भाव आ जाते हैं क्योंकि वो ये सब नहीं चाहती है। निशी वर्चस्व को खुद से दूर करने लगती है। वर्चस्व प्लीज रुक जाओ, तुम मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। निशी की ये बात सुन वर्चस्व निशी के नेक पर किस करते हुए ही धीमी आवाज में बोला, तो फिर तुम भी मेरा साथ दो और दोनों सब कुछ प्यार से करेंगे। वर्चस्व की ये बात सुन निशी गुस्से से आग बबूला हो जाती है और बोली, प्यार वो तुम डिस्टर्ब ही नहीं करते हो, तुम बस नफरत के लायक हो, हटो छोड़ो। अच्छा अगर मैं नफरत के लायक हूँ तो तुम्हें भी फिर वही मिलेगा। ये बात वर्चस्व ने कही और इसी बात के साथ उसने निशी के नेक पर जोर का बाइट कर दिया। निशी दर्द में चिल्ला देती है, आह वर्चस्व प्लीज। निशी की दर्द भरी आवाज सुन वर्चस्व स्मर्क कर देता है, फिर वापस वो अपने काम में लग जाता है। वर्चस्व के होंठ अब निशी के कॉलर बोन को चूमने लगते हैं, वहीं उसका हाथ निशी के बेक पर पहुंच जाता है। वो वहां सहलाने लगता है। वर्चस्व को इतना आगे बढ़ता महसूस कर निशी काफी जोर लगा उसे खुद से दूर करने लगती है, उसे रोकने की कोशिश करने लगती है। इतनी कोशिश के बाद भी निशी वर्चस्व को रोक नहीं पाई तो वो उसे रोकने के लिए गुस्से से उसके कंधे पर मुंह के बना मारने लगती है। निशी को जहां मिलता वो वहीं वर्चस्व को मुंह से मार रही थी, कभी कंधे पर कभी हाथ के बाजू पर। ऐसे ही निशी एक जोर का मुक्का वर्चस्व की चेस्ट पर मार देती है। ये मुक्का जैसे ही निशी ने वर्चस्व को मारा, वर्चस्व एकदम हिल सा गया, जैसे निशी ने उसकी दुखती रग पर हथौड़ा मार दिया हो। वैसे निशी ने सच में वर्चस्व की दुखती रग पर हथौड़ा मारने वाला ही काम कर दिया था, क्योंकि निशी ने वर्चस्व की चेस्ट पर वहां पर मुक्का मार दिया था जहां पर वर्चस्व को गोली लगी हुई थी। ये मुक्का निशी ने काफी जोर से मारा था, जिस वजह से वर्चस्व को अपने घाव पर तेज दर्द होता है। वो अचानक ही निशी को छोड़ देता है और उसके ऊपर से उठ उसके बगल में लेट जाता है। निशी को अभी इस बात की खबर ही नहीं थी कि उसने क्या किया। वो तो बस वर्चस्व के छोड़ते ही चैन की सांस लेती है और यहाँ से भागकर जाकर वॉशरूम में खुद को बंद कर लेती है। यहाँ वर्चस्व के घाव से ब्लड निकलने लगता है, जो कि शर्ट पर साफ नजर आ रहा था। अब जितना ब्लड निकल रहा था उतना ही वो घाव दर्द दे रहा था और उस दर्द का असर वर्चस्व के चेहरे पर साफ झलक रहा था, क्योंकि उसका चेहरा फीका पड़ने लगा था। कल ही तो वर्चस्व को गोली लगी थी जिसका उसने ठीक से इलाज भी नहीं करवाया था और हॉस्पिटल से भागकर निशी के पास पहुंच गया था। ऐसे में घाव बिल्कुल भी नहीं सूखा था और फिर निशी ने उस पर मुक्का मार दिया तो उस घाव का हरा होना, उसमें से ब्लड निकलना और वो दर्द देना ये लाजमी ही था। अब वर्चस्व को जो पेन फील हो रहा था उससे उसका गुस्सा भी बढ़ रहा था। वो जोर से निशी का नाम चिल्लाता है, निशी। वर्चस्व इतनी जोर से चिल्लाता है कि उसकी आवाज़ वॉशरूम में बंद निशी के कानों में पड़ी तो वो डर से कांप जाती है। यहाँ वर्चस्व फिर से चिल्लाता है, निशी बाहर आओ। वर्चस्व जितना चिल्ला रहा था वॉशरूम के अंदर रही निशी उतना ही डर रही थी, तो कहाँ से वो बाहर आए। निशी बाहर नहीं आई तो वर्चस्व बेड से उठा और वॉशरूम के गेट के पास जा चिल्लाता है, निशी बाहर आओ अभी के अभी। निशी अभी भी बाहर नहीं आती है। वर्चस्व का दिमाग खराब होने लगता है। वो अब की निशी को धमकी देता है, निशी खुद बाहर आ जाओ वरना मैं अंदर आया तो तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। वर्चस्व की ये धमकी सुन अंदर बैठी निशी के पसीने छूट जाते हैं। वो थोड़ी डर से खुद में बुदबुदाती है, ये इतना क्यों चिल्ला रहा है, बाहर जाओ कि नहीं, नहीं जाऊंगी तो और गुस्सा करेगा, चली जाती हूँ, वैसे भी मैं उससे डरती नहीं हूँ। निशी को खुद झूठी तसल्ली दे मजबूत करती है और पहुंच जाती है वॉशरूम का गेट खोलने। जैसे ही निशी ने वॉशरूम का गेट खोला, वर्चस्व गुस्से से लाल पड़ा सामने ही खड़ा था और उसकी शर्ट बल से आधी भीग चुकी थी। निशी ने जब ये देखा तो उसकी आंखें हैरानी से फैल गई, साथ ही उसे एहसास भी हो जाता है ये उसकी वजह से हुआ है। ये एहसास होते ही निशी के चेहरे पर डर और परेशानी भरे भाव आ जाते हैं। वो सब भूल जाती है कि वर्चस्व उसके साथ क्या कर रहा था। उसके दिमाग में बस ये रह जाता है कि उसकी वजह से वर्चस्व हट हो गया। वो झट से वर्चस्व के पास पहुंच गई, पर वो वर्चस्व से कुछ कहती या करती उससे पहले ही वर्चस्व निशी को के कंधों पर अपने हाथ टिकाता है और उसे वही दीवार पर टीका उसके सामने खड़ा हो जाता है। फिर गुस्से वाली आवाज में बोला, अब बताओ क्या करूं तुम्हारे साथ। वर्चस्व गुस्से में था जो निशी समझ रही थी, इसलिए वो अपना थूक गटक ली और धीमी आवाज में बोली, वो वर वर्चस्व ये सा सोरी मैं मैंने जान बूझा, सोरी सोरी my foot. वर्चस्व तो निशी की बात भी नहीं सुनता और उस पर गुस्सा कर देता है। निशी अपनी आंखों को भींच लेती है। वही वर्चस्व वो निशी को अपनी गोद में उठा लेता है और लाकर उसे बेड पर पटक देता है, फिर खुद भी उसके ऊपर आ जाता है। निशी फिर से वर्चस्व में फंस जाती है, पर अब की उसकी वर्चस्व को रोकने की हिम्मत भी नहीं हो रही थी। वो बस थोड़े डर भाव से वर्चस्व को देख रही थी। वही वर्चस्व वो भी निशी के चेहरे को ही देख रहा था। फिर वो निशी के चेहरे के करीब अपना चेहरा करता है और उसके होठों के पास अपने होंठ ले जा बुदबुदाता है, मैं जो भी करूं मुझे रोकना मत, वरना जो होगा उसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। ये बात बोल वर्चस्व निशी के होठों पर अपने होंठ रख देता है। वो पूरे पेशन के साथ निशी के होठों को किस करने लगता है, साथ ही अपनी पूरी बॉडी को निशी की बॉडी पर प्रेस करने लगता है। वर्चस्व निशी के होठों को डीपी और पूरे पेशन के साथ किस करने लगता है, साथ ही अपनी पूरी बॉडी का प्रेशर निशी की बॉडी में प्रेस करने लगता है। वर्चस्व के ऐसा करने पर निशी को ऐसा लगता है जैसे कोई एक एक कर उसकी हड्डियां तोड़ रहा हो। अब कहाँ मस्कुलर बॉडी वाला वर्चस्व और कहाँ नाजुक सी निशी, उसके लिए वर्चस्व का भार सहना एक बड़ी भारी बोरी को उठा जो दर्द का अनुभव होता है उससे कम नहीं था। पर इस तकलीफ के बावजूद भी वो न वर्चस्व को रोकती है न ही खुद कुछ करती है। जैसा वर्चस्व ने कहा था वो उसे उसकी मर्जी का करने देती है। वही वर्चस्व निशी की तकलीफ से बेखबर निशी के होठों को चूमने में खोया हुआ था। बढ़ते समय के साथ वो निशी के होठों और वाइल्डली किस करने लगता है, उसके होठों को चबाने लगता है, सक करने लगता है और इस बीच वो निशी को सांस जरा सा लेने का भी टाइम नहीं देता है। वर्चस्व का इससे भी मन नहीं भरता तो वो निशी को उसका मुंह खोलने को मजबूर करता है। जब निशी अपना मुंह खोल देती है तो वर्चस्व अपनी टंग निशी के माउथ के अंदर इंटर करता है और निशी के पूरे माउथ को एक्सप्लोर करने लगता है, उसकी टंग को सक करने लगता है। वर्चस्व निशी को फ्रेंच किस करने लगता है। वहीं निशी वर्चस्व की वाइल्डनेस से खुद को संभाल ही नहीं पा रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था वो खुद को कैसे संभाले। कभी वो बेड सीट को अपनी मुट्ठी में भींच लेती तो कभी वर्चस्व की शर्ट की कॉलर को कसकर पकड़ लेती तो कभी वर्चस्व की हाथ की बाजुओं को पकड़ लेती तो कभी वर्चस्व को अपनी बाहों में भर लेती। निशी के लिए सब बहुत मुश्किल था, उसका चेहरा लाल पड़ने लगता है, आंखों में आंसू की परत उभर आती है जिससे साफ पता चल रहा था निशी तकलीफ में है। वहीं वर्चस्व रुकने का नाम नहीं ले रहा था। करीब आधे घंटे बीत जाते हैं, वर्चस्व के होंठ अभी भी निशी के होठों से उलझे हुए थे। इस लंबे टाइम से वर्चस्व को भले कुछ फर्क न पड़ा हो, लेकिन निशी वो पूरी वीक सी हो जाती है। उसकी आंखों के कोनों से आंसू बह चलते हैं, उसकी आंखें बंद होने लगती है, उसकी मुट्ठी भी वर्चस्व की शर्ट की कॉलर को छोड़ देती है। ऐसा लग रहा था निशी बेहोश हो रही है। तभी अचानक वर्चस्व निशी के होठों को अपने होठों से आज़ाद कर देता है। वर्चस्व के छोड़ते ही निशी का पूरा बदन ढीला सा पड़ जाता है, पर उसकी सांसें रुकी हुई थी। तभी वर्चस्व उसके चेहरे को अपने हाथों में भरता है, उसके माथे को अपने माथे से जोड़ता है और उसके चेहरे पर अपनी गहरी सांस छोड़ धीमी आवाज में बोला, वाइफी टेक अ ब्रेथ। वर्चस्व की ये बात सुन भी निशी सांस लेती वो बस अपनी आंसू से भरी आंखों से वर्चस्व की आंखों में देखने लगती है। वर्चस्व भी निशी की आंखों में देखता है। वो निशी के आंखों के कोनों से बहते आंसू को अपने हाथ के अंगूठे से पोंछता है, साथ ही फिर से बोला, wifey I said and take a breath. इस बार वर्चस्व के बोलने पर निशी अपनी आंखों की पलकों को झपका देती है, फिर जोर की गहरी सांस लेती है। निशी ने जैसे ही सांस ली मानो उसके बदन में जान आ जाती है, उसकी नम पड़ी बॉडी नॉर्मल हो जाती है। थोड़ी देर में निशी रिलैक्स फील करने लगती है। निशी को नॉर्मल होता देख वर्चस्व निशी के ऊपर से हट जाता है और उसके बगल में लेट जाता है, फिर निशी को अपनी बाहों में भर लेता है। वर्चस्व के ऐसा करने पर निशी का चेहरा वर्चस्व की चेस्ट पर छुप जाता है, पर वर्चस्व की शर्ट पर बल्ड लगा हुआ था, इसलिए निशी उसकी चेस्ट से अपना चेहरा हटा लेती है। वर्चस्व ने जब ये देखा उसकी आंखें छोटी हो गईं, पर उसने निशी को कुछ नहीं कहा, बल्कि वो निशी को छोड़ देता है और खुद उठकर वॉशरूम की ओर चला जाता है। कुछ समय बाद वर्चस्व वॉशरूम से बाहर आता है। वो अब शर्टलेस था और अब उसने अपने घाव को भी साफ कर लिया था। अब वहां पास से बल्ड नहीं रिस रहा था। वॉशरूम से आ वर्चस्व वापस बेड पर लेट जाता है। निशी उसकी तरफ बेक करके लेटी हुई थी तो वर्चस्व उसे अपनी तरफ मोड़ता है और फिर उसे अपनी बाहों में छुपा लेता है। लेकिन निशी पता नहीं खोई हुई थी। वो वर्चस्व की चेस्ट से अपना चेहरा उठाती है और वर्चस्व के चेहरे की तरफ देखने लगती है। निशी को खुद को देखता हुआ देख वर्चस्व उसके बालों में हल्के से अपने हाथ फेरते हुए बोला, इतना भी बुरा नहीं हूँ मैं जितना तुम समझती हो। वर्चस्व की ये बात सुन निशी उसे पहले जैसे ही देख रही थी, पर वो धीरे से बोली, हाँ तुम उतने बुरे नहीं हो जितना मैं सोचती हो, बल्कि उससे भी कई ज्यादा बुरे हो।
ये बात बोल निशी वापस वर्चस्व की चेस्ट पर अपना चेहरा छुपा लेती है, वहीं वर्चस्व के चेहरे थोड़े हैरानी भरे भाव आ जाते हैं, जैसे जो निशी ने कहा वो उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था, पर अगले ही पल वर्चस्व के चेहरे के भाव फिर नॉर्मल हो गए। दोनों एक दूसरे की बाहों में सिमटे हुए चुपचाप खामोश लेटे रहते हैं, फिर न जाने कब उनकी आंख लग गई। दोनों ही सो गए। अगले दिन वर्चस्व निशी की सुबह एक दूसरे की बाहों में होती है। निशी किसी छोटे बेबी की तरह बॉल बनकर वर्चस्व की चेस्ट में चेहरा छुपाकर सो रही थी। निशी को खुद के इतना करीब सोता देख वर्चस्व की जब आंख खुली तो वो बस निशी को देखता ही रह गया। उसने कुछ पल निशी को देखा, फिर वो निशी को बेड पर अच्छे से लेटा खुद वॉशरूम की ओर चला गया। थोड़ी देर बाद वो वॉशरूम से बाहर आया, वो रेडी होने लगा जैसे उसे कहीं जाना हो। जब वर्चस्व रेडी हो गया वो अपनी वॉच पहनते हुए पीछे को मुड़ा, पीछे मुड़ते ही उसकी नज़र बेड पर गई जहां निशी थी जो कि अब जग चुकी थी और उठकर चुपचाप बैठी हुई थी। निशी काफ़ी मेसी सी थी, बाल उसके बिखरे हुए थे, उसने जो वर्चस्व की शर्ट पहनी हुई थी वो भी उसके एक साइड शोल्डर से हल्के से नीचे उतरी हुई थी। निशी को जगा हुआ देख वर्चस्व अपने कदम उसकी ओर बढ़ा देता है, वहीं निशी जो खुद में ही चुपचाप बैठी हुई थी, जब उसके कानों में वर्चस्व के शूज की आवाज़ गई तो वो वर्चस्व की तरफ देखने लगी जो कि अब तक उसके पास ही पहुंच चुका था। इतने पास की निशी डर ही जाती है। वर्चस्व का चेहरा निशी के चेहरे के काफी करीब था। वर्चस्व की इतनी करीबी से निशी उससे दूर जाने के लिए थोड़ा पीछे जाती है। निशी जितना पीछे जाती वर्चस्व उसके उतना करीब जाता है। एक तो उसके चेहरे पर कोई भाव भी नहीं था। निशी को समझ ही नहीं आता वो चाहता क्या है। पीछे खिसकते हुए निशी जाकर बेड के सिरहाने से टिक जाती है। अब उसके पास कहीं और जाने का रास्ता नहीं था। वहीं वर्चस्व निशी के करीब आ जाता है। निशी डर रही थी, ये वर्चस्व समझ रहा था, इसलिए वो स्मर्क कर देता है। फिर वो निशी के चेहरे पर अपना एक हाथ रख बोला, दोपहर में तुम रेडी रहना, हम शॉपिंग पर चलेंगे तुम्हारे लिए कपड़े लेने। ये बात वर्चस्व ने नॉर्मल टोन में कही, पर लगता वर्चस्व का नॉर्मल रहना निशी को हजम नहीं हुआ, इसलिए वो गुर्राती हुई आवाज में बोली, दूर हटो मुझसे और मुझे नहीं जाना कहीं, मुझे किसी कपड़े की जरूरत नहीं है। निशी का जवाब सुन वर्चस्व अचानक अपने उस हाथ को जिसे उसने अभी निशी गाल पर प्यार से रखा था उसी हाथ से वो उसका जबड़ा पकड़ लेता है और अकड़ू वॉइस में बोला, बीबी मैं तुमसे पूछ नहीं रहा हूँ, तुम्हें बता रहा हूँ। वर्चस्व ने अकड़ कर बोला तो निशी उसे घूरने लगी और उसके हाथ को झटक बोली, तुम्हारी ये अकड़ देख मैं डरने नहीं वाली। अभी थोड़ी देर पहले भीगी बिल्ली बनी हुई निशी अब एक जिद्दी अड़ियल लड़की वाली हरकत करने लगी थी।
निशी का ये रूप देख वर्चस्व निशी के को घूरने लगता है, मानो उसे गुस्सा आ रहा हो, पर अगले ही पल उसने अपने चेहरे पर शातिर भाव लाते हुए कहा, उम वैसे तुमने ठीक ही कहा, तुम्हें कपड़ों की जरूरत नहीं है क्योंकि रहना तो तुम्हें इसी रूम में ही है जहां मैं और तुम होते हैं। और आगे वर्चस्व निशी के कान के पास गया और हंस की वॉइस में बोला, और मेरे सामने तुम बिना कपड़ों के भी रह सकती हो, काफी हॉट लगोगी। ये बात बोल वर्चस्व निशी के कान पर बाइट कर लेता है, फिर वो निशी से दूर हट गया और रूम से जाने लगता है। वहीं वर्चस्व की बात सुन निशी सदमे में जा चुकी थी, फिर वो अचानक ही चिल्लाई, मुझे कपड़े चाहिए। रूम से जाते हुए वर्चस्व के कान में निशी की ये बात गई तो वो अपनी दोनों आईब्रो उचका देता है। दोपहर का समय, जैसा कि वर्चस्व ने कहा था कि वो दोपहर में निशी को शॉपिंग पर लेकर जाएगा तो वो वैसा ही करता है। अभी वर्चस्व निशी और मयंक तीनों शॉपिंग मॉल में थे। वर्चस्व निशी को अच्छे बड़े ब्रांड के शोरूम में लेकर आया था जहां एक से बढ़कर एक अच्छे कपड़े थे। निशी कपड़े देख रही थी, उसी के पास वर्चस्व भी था। अब शॉपिंग करना किस लड़की को नहीं पसंद होता है, इसलिए यहाँ निशी का मूड थोड़ा अच्छा था। वो बड़े अच्छे से अपने लिए कुछ कपड़े पसंद करती है और उन्हें पैक करने को बोल देती है। तभी सेल्स गर्ल बोली, मैम आपकी चॉइस काफ़ी अच्छी है, बट आपने जो कपड़े चूज किए हैं मुझे नहीं लगता उनका साइज आपको फिट आएगा। आप मुझे अपना साइज बता दीजिए, मैं उस साइज में आपको सेम कपड़े दे दूंगी। सेल्स गर्ल की ये बात सुन निशी खुद को देखने लगी क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि उसका साइज क्या है। तभी निशी के पास रहा वर्चस्व उसके कान में फुसफुसाता है, 31 inches bust, 23 inches waist and 32। वर्चस्व की इन बातों को सुन अचानक निशी उसके होंठ पर अपना हाथ रख देती है और उसको बड़ी बड़ी आंखें कर देखने लगती है। वर्चस्व निशी के हाथ को चूम लेता है। निशी हैरान हो जाती है। वहीं खड़ी सेल्स गर्ल ये सब देख रही थी, वो शर्माने लगती है और बोली, मैम मैं आपके कपड़े लेकर आती हूँ, आप उनको एक बार ट्राई कर लेना, फिर सारे इशू सॉल्व हो जाएंगे। ये बात बोल सेल्स गर्ल यहाँ से शर्माते हुए चली जाती है। सेल्स गर्ल का शर्माना निशी भी देखती है तो उसे अजीब लगता है और वो अब वर्चस्व को घूरने लगती है, साथ ही बुदबुदाती है, शेमलेस। निशी की ये बुदबुदाहट वर्चस्व सुन लेता है तो वो निशी के कान में फिर फुसफुसाता है, तुम भी बन जाओ। अब निशी वर्चस्व को खा जाने वाली नजरों से घूरने लगती है, वहीं वर्चस्व वो स्मर्क कर देता है। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।